हेलो दोस्तों, welcome to the channel GPH books. I hope you all are doing good. आज इस वीडियो में बात करेंगे friends BSOS 185। जी हाँ friends, society through the visuals, दृश्य के माध्यम से समाज, इसी के बारे में Important questions की चर्चा करेंगे। आप सभी के एग्जामिनेशन स्टार्ट हो चुके हैं, सो ये वीडियो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट साबित होगी। बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा या फॉरवर्ड करके मत देखिएगा। हो सकता है कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप एग्जाम के परस्पेक्टिव से मिस कर दें। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए if you are new to channel. Bell icon को भी बिल्कुल भी प्रेस करना ना भूलें, नहीं तो आपको कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो उसके नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे और आप इंपॉर्टेंट जानकारी स्किप कर जाएंगे। सो चलिए वीडियो को विदाउट एनी डिले स्टार्ट करते हैं। हम बात करने वाले हैं BSOS 185 के Important questions. तो क्वेश्चन नंबर 1 की बात करते हैं फ्रेंड्स। इस वीडियो में मैं आपको किस तरह से क्वेश्चन को पूछा जा सकता है उस वो सभी तरीके आपको बताने वाली हूँ, मतलब सभी तरह से आपके सामने प्रश्न को मैं आप प्रेजेंट करने वाली हूँ। तो आप वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 1 की बात करते हैं, सिद्धांत और फिल्मांकन के तरीकों में बदलाव पर प्रकाश डालिए। फिल्मों में नृवंश विज्ञानी और मूल निवासियों की भाषा के बीच की खाई को कैसे संबोधित किया गया। एक अवलोकनात्मक फिल्म में अंतर्निहित धारणा क्या है। किसी फिल्म को देखने या विचार करने के विभिन्न तरीके क्या हैं। सो ये किसी भी तरह से आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आपको हर एक तरीके से अपने आंसर को प्रेजेंट करने के लिए रेडी रहना है। क्वेश्चन नंबर 2 की बात करते हैं, पहचान को प्रभावित करने वाले कारकों के संदर्भ में दृश्यों की चर्चा कीजिए, या फिर पहचान के विभिन्न तत्व कौन से हैं जो अनुसंधान को प्रभावित करते हैं, या आपसे पूछा जाएगा चर्चा कीजिए कि कैसे तस्वीर और चित्र समाज के मानदंडों को दर्शाते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 की बात करते हैं, नृवंश विज्ञान फिल्म निर्माण के ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य का वर्णन कीजिए, या फिर नृवंश विज्ञान फिल्म निर्माण में रॉबर्ट फ्लेहर्टी की फिल्मों का क्या योगदान था। क्वेश्चन नंबर 4 की अगर बात करें फ्रेंड्स, तो एक नृवंश विज्ञान फिल्म को परिभाषित करते समय उसके घटकों की व्याख्या कीजिए, या फिर बात कर सकते हैं नृवंश विज्ञान फिल्म निर्माण में मानव शास्त्रीय योगदान का विश्लेषण कीजिए। क्वेश्चन नंबर 5 की बात करते हैं फ्रेंड्स, क्षेत्र में कैमरे के उपयोग की व्याख्या कीजिए, या फिर पूछा जा सकता है कि जो क्षेत्र में कैमरे का उपयोग करते समय, मतलब फील्ड वर्क के समय शोधकर्ताओं को किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 6 की बात करते हैं, फोटोग्राफी को अनुसंधान उपकरण के रूप में उपयोग करने वाले लाभ बताइए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 7 की बात करते हैं, फोटोग्राफी की चुनौतियों और सीमाओं पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। क्वेश्चन नंबर 8, नृवंश विज्ञान विषयक फिल्मों के उद्भव और विकास का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर 9, 21वीं शताब्दी में दृश्य नृवंश विज्ञान के विकास पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए, या फिर आपसे पूछा जाएगा 1980 के दशक में किस चीज ने वीडियो को लोकप्रिय बनाया। ठीक है, सो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की, नृवंश विज्ञान अनुसंधान में वीडियो के उपयोग से क्या प्रभाव पड़ा, तकनीकी विकास के साथ फिल्म निर्माण का बदलाव कैसे किया गया, या डिजिटल वीडियो का फिल्म निर्माण पर क्या प्रभाव पड़ा। ठीक है, तीन तरह से मैंने आपको ये क्वेश्चन बताया है। आप हर एक तरह से अपने क्वेश्चन को रेडी करेंगे तो आपके एग्जामिनेशन में बहुत ज्यादा आपको हेल्प होने वाली है। क्वेश्चन नंबर 11 की बात करते हैं, एक फोटो निबंध क्या है, या फिर समाजशास्त्रीय शोध में छवियों के उपयोग का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करते हैं, अति संचार साधन का क्या अर्थ है और इसके अनुप्रयोग की व्याख्या कीजिए, या अति संचार साधन हाइपर मीडिया क्या है, इसकी विशेषताएं बताइए। या फिर आपसे पूछा जाएगा सामाजिक शोध में बहु संचार साधन मल्टीमीडिया और अति संचार साधन मतलब हाइपर मीडिया का उपयोग कैसे किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की अगर बात करें फ्रेंड्स तो अनुसंधान में बहु संचार साधन मल्टीमीडिया या फिर हाइपर मीडिया मतलब अति संचार साधन के उपयोग का आपको वर्णन करना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करते हैं, अनुसंधान क्या है, इसमें किन उपकरणों का उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करते हैं, सामाजिक शोध में मल्टीमीडिया और हाइपरमीडिया के उपयोग पर चर्चा कीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अनुसंधान उपकरण के रूप में मल्टीमीडिया और हाइपरमीडिया के उपयोग का व्याख्या करना है आपको। आंकड़ों के संग्रह और प्रस्तुति दोनों में मल्टीमीडिया और हाइपरमीडिया का उपयोग किस तरह से किया जाता है वर्णन करना है, या दृश्य अनुसंधान पद्धति के निर्माण में मल्टीमीडिया और हाइपरमीडिया की भूमिका क्या है उस पर आपको चर्चा करनी है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की अगर बात करें फ्रेंड्स तो वीडियो को एक शोध उपकरण के रूप में उपयोग करने से जुड़ी नैतिक दुविधा पर चर्चा कीजिए। वीडियो आधारित शोध के प्रति सजग और सहयोगात्मक दृष्टिकोण का वर्णन कीजिए, या फिर वीडियो आधारित शोध के लिए अनुसंधान डिजाइन के महत्व पर चर्चा कीजिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटीन की बात करते हैं फ्रेंड्स, हम यहाँ पर आपको समाजशास्त्र और नृविज्ञान के विषय से दृश्य प्रौद्योगिकी किस प्रकार से संबंधित है या फिर दृश्यों में नृविज्ञान समाजशास्त्र की रुचि पर किस तरह से चर्चा करनी है आपको। फिल्म निर्माण की जीन रॉन्च की आत्मार्थक शैली की व्याख्या करनी है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, पहचान को प्रभावित करने वाले जो कारक होते हैं उनके संदर्भ में दृश्यों की चर्चा कीजिए। पहचान के विभिन्न तत्व कौन से होते हैं और अनुसंधान को कैसे प्रभावित करते हैं, या फिर चर्चा करनी है कि किस तरह से तस्वीरें और चित्र समाज के मानदंडों को दर्शाती है। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की बात करते हैं फ्रेंड्स, नृवंश विज्ञान अनुसंधान और दृश्य में नैतिकता पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। ठीक है, सो फ्रेंड्स ये ट्वेंटी क्वेश्चन है, बट साथ ही साथ ऑप्शन में मैं आपके लिए बहुत सारे क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आई हूँ, आप इन सभी की तैयारी कीजिए। I am hoping कि आपको आपके एग्जामिनेशंस में बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। मैं आपको बुक शो कर देती हूँ जहाँ से आप इनके आंसर्स तो रेफर कर सकते हैं। फ्रेंड्स उसके लिए सबसे पहले आपको Gullybaba डॉट कॉम ओपन करना है और सर्च एनीथिंग में आप B S O S one eight five type करेंगे तो आपके सामने हेल्प बुक का ऑप्शन नजर आएगा और आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने बुक ओपन हो जाएगी। Society through the visuals Hindi medium English medium दोनों में बुक अवेलेबल है। बहुत अच्छी बुक है। IGNOU के बहुत से स्टूडेंट इस बुक को स्टडी करके ही अपने एग्जामिनेशन को पास किए हैं, सो आप भी इसको कर सकते हैं। और साथ ही साथ इसमें आपको प्रीवियस ईयर के सॉल्व क्वेश्चन पेपर भी इंक्लूडेड मिलेंगे, गेस पेपर, सैम्पल पेपर, जितने भी क्वेश्चन मैंने आपके साथ अभी शेयर किए हैं उन सबके आंसर्स तो आप डेफिनेटली इसमें मिलने ही वाले हैं। तो आपके लिए ये एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है, आपको डिस्काउंटेड प्राइस पर बुक अवेलेबल कराई जा रही है। All the best for your examination. अगर आप इस बुक का लिंक डायरेक्ट चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, ऑलरेडी गिवन है। सो जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। Till then stay tuned with the channel for more updates.